नमस्कार, Construction Hub में आपका स्वागत है। आज हम Construction Hub में वास्तु दोष और वास्तु शास्त्र के ऊपर बात करते हुए आज का हमारा टॉपिक होगा उत्तरमुखी घर का वास्तु क्या हो। उत्तरमुखी घर का वास्तु एक ऐसा विषय है जिस बारे में जानना हर एक मकान बनाने वाले व्यक्ति को ज़रूरी है। आपके उत्तरमुखी घर का महत्व, उसके लिए सुझाव और वास्तु का प्लान, ये सारा चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उत्तर दिशा भगवान कुबेर की होती है, जो धन के देवता हैं। जिन घरों का मुंह उत्तर दिशा की ओर होता है वे काफ़ी फलदायी होते हैं। पूरा घर वास्तु के मुताबिक होना चाहिए और दोषों को दूर किया जाना चाहिए। मैं यहाँ पर आपको ये बताऊंगा कि उत्तरमुखी घर का वास्तु प्लान कैसे करना चाहिए, कैसे किया जाए उत्तरमुखी दिशा वाले प्लॉट्स का। वास्तुशास्त्र के मुताबिक ईस्ट नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट की ओर मुंह वाले घर काफ़ी लाभदायक होते हैं। हालांकि यह घर, हालांकि आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा की एंट्री के लिए यह एकमात्र पैमाना नहीं है। उत्तर दिशा धन के देवता कुबेर की होती है और इस तर्क से उत्तर की ओर मुंह वाले घरों को सबसे लोकप्रिय माना जाता है। अगर आप अपने जीवन में सुख समृद्धि पाना चाहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपने उत्तरमुखी घर के संबंध में वास्तुशास्त्र के कुछ दिशा निर्देशों का पालन अवश्य करें। वास्तुशास्त्र के अनुसार उत्तर दिशा में मुख्य द्वार और दक्षिण पश्चिम, उत्तर पूर्व, दक्षिण पश्चिम या उत्तर पश्चिम दिशा में सीढ़ी बनाकर उत्तरमुखी घर को शुभ बनाया जा सकता है। फिर से एक बार सुनिए, वास्तुशास्त्र के अनुसार उत्तर दिशा में मुख्य द्वार और दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम या उत्तर पश्चिम दिशा में सीढ़ी बनाकर उत्तरमुखी घर को शुभ बनाया जा सकता है। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि ऐसा नहीं है कि उत्तर दिशा की ओर मुंह वाले घरों में हर समय फायदे ही मिलेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि पूरे घर का वास्तु अनुसार ही दोष को दूर करते हुए निर्माण कराएं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये बताऊंगा कि किस तरीके से नॉर्थ साइड डायरेक्शंस वाले प्लॉट पे वास्तु दोष को समाप्त करते हुए कंस्ट्रक्शंस किया जाए। अब ऐसे में सवाल उठता है कि अगर नॉर्थ साइड्स की ये बेडरूम्स हैं और नॉर्थ, नॉर्थ साइड में रोड है और नॉर्थ साइड के फेसिंग्स में यदि हमें कुछ कंस्ट्रक्शन करना है तो कंस्ट्रक्शन को कैसे किया जाए। उस कंस्ट्रक्शन के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि नॉर्थ साइड के प्लॉट्स में आपके पूरब और उत्तर का जो कॉर्नर होगा वो सबसे बेस्ट होता है पूजा रूम के लिए। उसके बाद का जो एरिया होता है, जो मध्य का एरिया होता है, वो नॉर्थ का, वो होता है ड्राइंग रूम, लिविंग रूम या आपका ऑफिस का पोजीशन। पश्चिम और उत्तर का जो कॉर्नर होता है वो होता है गेस्ट रूम का, किचन का या लिविंग रूम का। वैसे ही अगर देखा जाए तो नॉर्थ के बाद हम लोग साउथ की तरफ जाएं तो साउथ की तरफ में देखें तो साउथ का कॉर्नर और पूरब का कॉर्नर जो होता है वो बेस्ट होता है। एक वहाँ पर बाथरूम, किचन, सीढ़ी, ये हम लोग वहाँ पर दे सकते हैं। ठीक उसके पीछे में अगर जाएं तो साउथ साइड में जो मध्य का एरिया है वो सीढ़ियाँ वहाँ दे सकते हैं, ओवरहेड टैंक्स दे सकते हैं। और फिर हम लोग पश्चिम और दक्षिण के कॉर्नर की बात करते हैं तो ऐसे में master bedroom, garage, dressers, walk in closets, stores, सीढ़ियाँ या बाथरूम की व्यवस्था की जा सकती है। पूर्व की तरफ अगर देखें तो पूर्व के मध्य में हॉल, बालकनी, पोर्च एरिया या बरामदा दिया जा सकता है। तो कुल मिलाकर देखें तो और मध्य में इसके लिए हॉल हो, ओपन एरिया हो, तो ये घर को शुभ बनाता है। इस तरीके से अगर हम देखें कि नॉर्थ साइड में जो फेसिंग्स वाले मकान हो तो उसको हम लोग किस तरीके से कहाँ पर एंट्रेंस, कहाँ से बाथरूम, कहाँ से सीट, टॉयलेट्स, कहाँ पर उसकी सीढ़ियाँ दी जाए, कहाँ बेडरूम्स दिए जाएँ, कहाँ किचन दिया जाए, इनका बिल्कुल हम लोग ध्यान रखें। नॉर्थ फेसिंग प्लॉट्स के बारे में जानते हुए अब हम लोगों को ये ध्यान रखें कि क्या चीज़ें नॉर्थ फेसिंग्स के लेआउट्स में नहीं करना है। जैसे घर का मेन डोर उत्तर पश्चिम दिशा में ना हो, टॉयलेट, बाथरूम या किचन उत्तर पूर्व में कोने में नहीं होनी चाहिए। यदि बाथरूम उत्तर दिशा में हो तो वास्तु विशेषज्ञों की सलाह लेना बहुत ही बेहतर होगा। उत्तर दिशा में शौचालय के लिए एक सरल वास्तु दोष को निवारण करना पड़ेगा। शौचालय के अंदर के फ्रेम पर वास्तु तांबे की पट्टियां लगानी होनी चाहिए और शौचालय के अंदर में नमक रखें और इसे हर हफ्ते बदल दें। दक्षिण या उत्तर दिशा में गंदा पानी निकलने की जगह नहीं होनी चाहिए। आपके लिए अच्छी तरह से काम करने वाली अन्य चीज़ों को देखे बिना उत्तर दिशा में संपत्ति ना खरीदें।
छठे पाड़ा में दरवाज़ा ना लगाएँ, यानी कि जब हम लोग नॉर्थ साइड की बात करते हैं तो कभी भी उस नॉर्थ साइड के डिस्टेंस को छः भागों में डिवाइड करके, यानी कि लास्ट वाले पोर्शन में अगर देखा जाए तो नहीं लगाना है। नॉर्थ प्लॉटिंग में सबसे बेस्ट एंट्रेंस का जो मेन गेट होता है वो होता है पूर्व उत्तर का कॉर्नर, यानी कि पूर्व उत्तर के कॉर्नर के अलावा कोई भी पोजीशन पे दरवाज़ा से परहेज करें। गार्डन या नर्सरी उत्तर पश्चिम में नहीं होनी चाहिए। अंडरग्राउंड टैंक उत्तर पश्चिम में नहीं होना चाहिए। घर को लाल या मैनू मैरून रंग से न रंगें। वास्तु के अनुसार उत्तरमुखी घर के लिए आदर्श रंग सफ़ेद, नीला, बेज, ग्रे या हरा है। सेप्टिक टैंक उत्तर, उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा की ओर नहीं होनी चाहिए। प्लॉट के दक्षिण, दक्षिण पूर्व दिशा में कोई दर्पण भी नहीं लगा होना चाहिए। घर का निर्माण करते समय उत्तर पूर्व दिशा में भारी बड़ा सा खंभा न लगाएँ। ऐसे खंभों से बचने की ज़रूरत है, ये समस्याएँ पैदा करती हैं। उत्तरमुखी घर के दक्षिण पूर्व क्षेत्र में रसोई के लिए काले रंग के संगमरमर के स्लैब से बचें। उत्तरमुखी घर के पर्दे हल्के रंग के होने चाहिए। घर में आर्थिक तंगी दूर करने के लिए उत्तर दिशा वाले कमरों में नीले रंग के पर्दे लगाएँ। उत्तरमुखी घर के सामने की ओर लाल या पीले रंग से के पेंट से बचें। वास्तु प्लान के अनुसार उत्तरमुखी घर में सफ़ेद और न्यूट्रल रंग जैसे क्रीम, खाकी या ग्रे रंग का इस्तेमाल करना चाहिए। नीला और हरा रंग भी अच्छे विकल्प हो सकते हैं, लेकिन लाल, ब्लू कलर से आप बचें। वास्तुशास्त्र उत्तरमुखी घर में लाल, मैरून जैसे गहरे रंगों के इस्तेमाल का सलाह नहीं देता है, इसलिए डार्क कलर्स आप कभी भी प्रयोग में न लाएँ। इस तरीके से आपको मैंने ये बताया कि उत्तरमुखी प्लॉट्स पे जब भी हम लोग नक्शा बनाते हैं या फिर कंस्ट्रक्शन करने जाते हैं तो किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और किन किन चीज़ों का ध्यान रखते हुए ये चीज़ें नहीं करना चाहिए। इस पूरी वीडियो में मैंने आपको बताया कि नॉर्थ साइड में जो मेजर पोजीशंस हैं वो एंट्रेंस होता है। एंट्रेंस नॉर्थ और ईस्ट का कॉर्नर होगा, ईस्ट और साउथ का कॉर्नर किचन का एरिया होगा। इसी तरीके से वेस्ट और साउथ का कॉर्नर बेडरूम के लिए होगा।
वैसे ही वेस्ट और नॉर्थ का जो कॉर्नर होगा वो बेडरूम के लिए हो सकता है। Centre area lawn, basically dining hall, open space उसके लिए छोड़ सकते हैं। अगर डुप्लेक्स बनाते हैं तो बीच का एरिया बाय डिफ़ॉल्ट आपको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि सीढ़ियाँ अंदर से होंगी। क्लॉकवाइज सीढ़ियाँ होनी चाहिए। क्लॉकवाइज सीढ़ी अगर ऊपर चढ़ती है तो घर में बरकत मिलती है। अब इन सारी चीज़ों को ध्यान रखते हुए आपको उत्तरमुखी प्लॉट पे काम करना है। जब भी आपका आर्किटेक्ट कोई डिज़ाइन बनाता हो तो इन सारी बातों का ध्यान रखते हुए उसके लेआउट्स को चेक कराएं और वास्तु के हिसाब से जब ये प्लॉट्स डिज़ाइन हो जाता है तभी इसका कंस्ट्रक्शन कराएं। इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पूर्वमुखी घर का वास्तु और उसके दोष और उसके कंस्ट्रक्शन करने के प्लान्स। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और आप इससे जुड़ी और कोई जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर कमेंट्स करके बताइए। अगले वीडियो में आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। आपके कमेंट्स से उसकी, अ, उसके जो भी प्रश्न होंगे मैं आपको अगले वीडियो में आपको उसका उत्तर दूंगा। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे पूर्व दिशा की तरफ मकान बनाने वक्त हम लोग किन किन बातों का ध्यान रखें जिससे कि आपके मकान के बनाते वक्त उसमें वास्तु दोष ना आ पाए। ये भी ध्यान हम लोग रखेंगे कि किस तरीके से हम लोग करें कि वास्तु दोष ना आए और क्या-क्या ना करें जिससे दोष हो सकता है। तब तक के लिए धन्यवाद।